हेलो दोस्तों आप सभी का सब चीव जान चाल में बहुत बहुत स्वागत है एक और इंटरस्टेंग वीडियो में आप लोगे लेकर आया हूँ जैसे कि मुझे बता है कि आने वाले दो महिने तीन महिने चार महिने 6 महिने तक तो यह लोग देखें है क्योंकि कोई आज पर्च चार महिने बाद परचेस कर रहे है तो यह उपूर रेनो 2Z जो इसमे सब्सक्राइब और 20X वाला तो 20X वाला अगर आप चाहते हो उसके अनबोक्सिम तो वो भी ले क्या हूंगा, उसका बस camera शार को था, इसमें 4 camera आते, इसमें 3 camera होते हैं, बाकि almost future same है, ठीक है, इसमें pop-up camera आता, जो कि light के साथ है, बहुत ये अच्छा है, तो मैं आपको दिखा देता हूं, box, बाकि इसके इंदर क्या के available होता है, वो सब चीजे बताने वाला और last में वीडियो के आपको कुछ photo के sample दूँगा, और वीडियो दूँगा कि किस तरीके से इसकी performance है, तो वीडियो शुरू चले के लास तक जरूर देखना, कुछ भी सुझा हो, तो comment में जरूर से बताना, कि मैं आपको unboxing के इंदर क्या के चीजे लांके दूँँ, और यार, शुरू करने के लिए यही तो बोलेंगे, तो चलिए unboxing शुरू करते है, common word है ना, तो इसलिए repeat होई जाता है, ठीक है, तो हम भी चलिए शुरू करते है, तो यह है अपनी device मैं आपको दिखा देता हूँ, OPPO Reno 2 Z के नाम से है, दोनों साइड पे branding आप देख सकते हो, O यहाँ पर बैक साइड जो पैनल होता वो दी गई है, और यहाँ पर सील मैंने उपर दर लिए, और इस साइड से आपको दिखा दो तो device की पूरी MRP बगर दी गई है, जो कि यहाँ पर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, obviously बाद है, maximum price है लेकिन यह आपको 29,990 मतलब 10 आपको 30,000 में मिलने माला है, बागी आपको back side से इसकी आपको detail दे रहा हूँ, 8GB RAM के अंदर 256GB ROM मिलती है, और sky white इसका color है, तीक है made in India इस पे लिखा गया है, और मैं आपको दिखा देता हूँ, box के अंदर क्या क्या है, तो चलो इसको open करते हैं, तो दोस्तों box के अंदर content ह अम यह सब क्यूं है देखने को मिलती है, इसके अंदर आपको guidelines paper बगरे देखने को मिलते है, आपको phone तो आपको मिलेगा ही, मिलेगा और यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, airphone भी दिये गया है, जोकि आज कि आज कल कोई नहीं देता हूँ, अगिन इसके अंदर आपको इस इफ़ाइब और यहां पर आपको डेटागेबल देखने को मिलती है और एक विलीकाउं कवर बहुत ही अच्छी लेदर लॉग देता है यह लेदर नहीं है लेकिन लुग अच्छी देता है ट्रांस्पेरेंट नहीं है बहुत ही अच्छी इस पर ब्रेंडिंग की दिए ठीक है इसके बाद इजेक्टर बिन आपको हर फोन के साथ देखने को मिलती है और फोन तो अपना है और आप बात करते हैं इसके चार्जर की तो यहां पर आपको 5W आउटपूट चार्जर देख अब बात आती है हमारे फोन के तो फोन यहां पर आपको दिखा रहे हैं तो फोन पहले मैंके खोला था ऐसा नहीं है नहीं की फिल रहे है फिले लेकिन है डिवाईस नहीं हूं तो दोस्तो जब तक यह ऐँस्टर इस रिफूर्यूट यहां वाइफ्ट और ऊदेशन्स 鉄塔 क् अप्सलडिया गया है, और बाकिया आपको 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 देखने को मिलता है पावर बटन, और उसे के उपर, सीम ट्रेई को मिल जाती है यसे कि मैं फोक्स कर दिता हूं, और ट्री स्लिट सीम है इसके अंदर मैं आपको बाद में दिखा दूँगा इसमें आप डबल सिम लगा सकते हो और एक मेमरी कार्ड भी लगा सकते हो और इस साइड के बात करें तो इस साइड पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि पावर अपडाउन यहां पर दिया गया नीचे 3.5 mm जैक दिया और C-type port charging दिये गया है जिससे आप fast charge कर सकते हो और उपर की तरह बात करें तो उपर आपको pop-up camera देखने को मिल जाता है साइड में noise cancellation speaker देखने को मिल जाता है जो आपकी noise को clear करने में मदद करता है तो अब यह phone स्टार्ट हो चुका है तो मैं आपको इसकी detail दिखा देता सबसे पहले बात करते camera की तो आप देखोगी यहाँ पर camera कितनी जादा clarity आ रही है आप देखिए तो मैं आपको camera की clarity दिखाना जाओंगा देखो पीछे की तरह जो cover पड़ा है ना इसकी detail देखो कितनी बारी किसी इसमें दिख रही है इस camera की खासियत बकी लास्ट में मैं सैंपल दो डालूँगा ही 48 megapixel दिया गया है तो कुछ न कुछ तो खासियत होने वाली है और इसका front camera की बात करें तो आप यहाँ पर देखना light कैसे जलती है कितनी अच्छी finishing देता है यह देखिए मैं आपको दिखाना जाओंगा यह देखिए पापक कैमरे को बहुत अच्छी से design किया गया है एक अलग finishing दी गई है इसके अंदर light के साथ बहुत अच्छी finishing देता है और एक अलग look देता है अब बात करते इसके fingerprint की तो fingerprint इसमें दिया सकते हो pop-up camera के अंदर मैं suggest नहीं करूंगो face unlock आप लगाओ बात करते हैं इसके display की तो display आपको दी गई है 6.53 inch की और इसके अपर आपको gorilla 5 की protection दी गई है जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया था तो दोस्तों वहीं बात करते हैं इसके function की तो function की हम बात करेंगे तो color OS version 6.1 है android 9 है processor octa core है RAM 8GB है और storage 256 है जिसके अंदर हमें free available मिलती है 222GB तो वहीं बैटरी की बात करें तो बैटरी इसमे 4000 mh की बैटरी देखने को मिल जाती है overall देखा जाए तो phone बहुत ही अच्छा निकाल गया है और सबसे बड़ी बात मुझे इसके अंदर लगी sim जो की triple slot क साथ आती है तो मैं आपको इसके sim भी दिखाते हैं जैसे कि मैंने का था last में दिखांगो और last में जाते जाते हैं आपको कुछ इसके video sample मिलेंगे photos मिलेगी जिससे आपको एक idea सके कि phone किस तरीकी performance देता है तो दोस्तों यह है इसके sim tray इसमें 3 slot देखने को मिलते है जिसमें आप double sim भी लगा सकते हो एक memory card भी लगा सकते हो तो आप जाते जाते देख के जाई है पूरी video आपको last night photo और video को sample देखने को मिलेंगे कर दो किस दो किस दो किस दो कि लगा सकते हाई झाल मिलेंगे